चलिए जानते हैं आज देश और दुनिया की सिलेक्टेड काम की और महत्वपूर्ण 25 बड़ी खबरों को सिर्फ 10 मिनट में। पर अभी तक आपने इस वीडियो को लाइक नहीं किया है तो लाइक कर दें और इस चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए। जम्मू कश्मीर में आतंकी हमला, कैप्टन समेत पांच जवान शहीद। कैप्टन ब्रजेश थापा की मां बोली, बेटी को सीमा पर नहीं भेजेंगे तो देश के लिए कौन लड़ेगा। जी हां दोस्तों, जम्मू कश्मीर में डोडा जिले के डेसा में आतंकवादियों की फायरिंग में सेना के कैप्टन समेत पांच जवान शहीद हो गए। एक पुलिसकर्मी की भी मौत हुई है, यानी कि कुल मिलाकर पांच लोगों की जान चली गई। राष्ट्रीय राइफल्स और जम्मू कश्मीर पुलिस यहां सोमवार से ही सर्च ऑपरेशन चला रही थी। सर्चिंग के दौरान आतंकवादी फायरिंग करते हुए भागे। घना जंगल होने की वजह से वे बच निकले। सोमवार रात नौ बजे के आसपास फिर गोलीबारी हुई, जिसमें पांच जवान गंभीर रूप से घायल हो गए। उन्होंने इलाज के दौरान दम तोड़ दिया। चलिए दोस्तों जान लेते हैं अगली खबर। ट्रेनी आईएएस पूजा खेड़कर ने पुणे कलेक्टर पर लगाया उत्पीड़न का आरोप, दर्ज कराई शिकायत। जी हां दोस्तों, ट्रेनी आईएएस अफसर पूजा खेड़कर के मामले में बड़ा अपडेट सामने आया है। अब विवादों से घिरी पूजा खेड़कर ने पुणे कलेक्टर के खिलाफ शिकायत दर्ज कराते हुए उन पर उत्पीड़न का आरोप लगाया है। यह शिकायत सोमवार पंद्रह जुलाई की देर रात तब दर्ज कराई गई जब पूजा खेड़कर ने वासिम पुलिस को अपने सरकारी गेस्ट हाउस में बुलाया था। दोस्तों आपको बता दें, ये वही पुणे के कलेक्टर हैं जिन्होंने महाराष्ट्र के मुख्य सचिव को पत्र लिखा था, जिसके बाद पूजा खेड़कर का ट्रांसफर वसीम कर दिया गया था। दोस्तों महाराष्ट्र सरकार ने मंगलवार को विवादों में घिरी आईएएस अधिकारी पूजा खेड़कर का ट्रेनिंग प्रोग्राम भी रद्द कर दिया और उन्हें तेईस जुलाई तक मसूरी ट्रेनिंग अकादमी में ज्वाइन करने के आदेश दिए हैं। चलिए दोस्तों जान लेते हैं अगली खबर। अब राज्यपाल के खिलाफ कुछ नहीं बोल पाएंगी ममता बनर्जी, हाईकोर्ट ने दिया बड़ा आदेश। जी हां दोस्तों, पश्चिम बंगाल की मुख्यमंत्री ममता बनर्जी का राज्यपाल सीवी आनंद बोस के साथ चल रहे वाक युद्ध पर कोर्ट को हस्तक्षेप करना पड़ा है। कलकत्ता हाईकोर्ट ने ममता बनर्जी को राज्यपाल के खिलाफ किसी भी प्रकार की अपमानजनक बयानबाजी पर रोक लगाने के लिए कहा है। कलकत्ता उच्च न्यायालय ने मंगलवार को पश्चिम बंगाल की मुख्यमंत्री और तृणमूल कांग्रेस टीएमसी सुप्रीमो ममता बनर्जी सहित तीन अन्य को राज्यपाल सीवी आनंद बोस के खिलाफ कोई भी अपमानजनक या गलत बयान देने से रोक दिया है। मुख्यमंत्री और राज्यपाल के बीच बयानबाजी ने यहां तक तूल पकड़ा कि मामला हाईकोर्ट तक जा पहुंचा। चलिए दोस्तों जान लेते हैं अगली खबर। बंगाल शिक्षक भर्ती घोटाला, सुप्रीम कोर्ट में सुनवाई हुई स्थगित, बेंच का निर्देश, सभी याचिकाकर्ता दो हफ्ते में अपने काउंटर एफिडेविट दाखिल करें। जी हां दोस्तों, सुप्रीम कोर्ट ने मंगलवार 16 जुलाई को बंगाल शिक्षक भर्ती घोटाले मामले की सुनवाई स्थगित कर दी। याचिका में कहा गया था कि हाईकोर्ट के उस आदेश पर रोक लगा दी जाए जिसमें सभी पच्चीस हजार नियुक्तियों को रद्द कर दिया गया है। सीजीआई चंद्रचूड़ और जस्टिस जेपी पारदीवाला और जस्टिस मनोज मिश्रा की अगुवाई वाली बेंच ने याचिका पर सुनवाई की। बेंच ने निर्देश दिया कि सभी याचिकाकर्ताओं को दो सप्ताह के भीतर अपने काउंटर एफिडेविट दाखिल करने होंगे। ऐसा न करने पर काउंटर एफिडेविट दाखिल करने का अधिकार समाप्त हो जाएगा। फिलहाल सुप्रीम कोर्ट ने मामले की अगली सुनवाई की तारीख तय नहीं की है।
चलिए दोस्तों, जान लेते हैं अगली खबर। हिमाचल प्रदेश में श्रीखंड महादेव यात्रा हुई शुरू। पहला जत्था आज पहुंचा। ग्लेशियर चट्टानों के बीच यह बत्तीस किमी का दुर्गम सफर है। जी हाँ दोस्तों, हिमाचल प्रदेश में मशहूर श्रीखंड महादेव यात्रा रविवार से शुरू हो गई। दो दिन में अलग अलग ग्रुपों में तीन हजार दो सौ श्रद्धालु श्रीखंड दर्शन के लिए रवाना हो गए। श्रद्धालुओं का पहला जत्था मंगलवार सुबह श्रीखंड पहुंच गया। यह यात्रा सत्ताईस जुलाई तक चलेगी। मान्यता है कि श्रीखंड की चोटी पर भगवान शिव का वास है। यहाँ शिला के रूप में बहत्तर फीट ऊंचा शिवलिंग भी है। श्रीखंड महादेव मंदिर समुद्र तल से अठारह फीट की ऊंचाई पर है। दोस्तों, इस यात्रा को दुनिया की सबसे खतरनाक ट्रैकिंग वाली धार्मिक यात्राओं में से एक माना जाता है, जिसमें श्रद्धालुओं को 32 किलोमीटर के सक्रिय रास्ते पर पैदल चलना पड़ता है। इस दौरान उन्हें बर्फ के चार ग्लेशियर और चट्टाननुमा पहाड़ियां पार करनी पड़ती है। चलिए दोस्तों, जान लेते हैं अगली खबर। नवदीप जलपेड़ा को जमानत, किसान बोले रिहाई के लिए प्रदर्शन करेंगे। किसानों का दिल्ली कूच का ऐलान। संगठन के नेता बोले शंभू बॉर्डर खुलने का इंतजार। जी हां दोस्तों, हरियाणा पंजाब के बीच शंभू बॉर्डर पर डटे किसानों ने दिल्ली कूच का ऐलान कर दिया है। चंडीगढ़ में मीटिंग के बाद किसान नेता जगजीत डल्लेवाल ने कहा कि शंभू बॉर्डर खुलते ही किसान दिल्ली कूच करेंगे। उन्होंने कहा कि हमें सिर्फ सामान इकट्ठा करने में समय लगेगा, इसके बाद हम दिल्ली की तरफ रवाना हो जाएंगे। किसानों ने किसान शुभकरण के मौत मामले में गठित स्पेशल टास्क फोर्स एसआईटी को खारिज कर दिया। उन्होंने कहा कि हरियाणा सरकार के अधिकारी को जांच देने, देने से इंसाफ की उम्मीद नहीं बचती। वहीं शंभू बॉर्डर पर लगी आठ लेयर की बैरिकेडिंग फिलहाल नहीं हटेगी। दस जुलाई को पंजाब एंड हरियाणा हाईकोर्ट ने सात दिन के अंदर बॉर्डर खोलने के निर्देश दिए थे। आज इसका अंतिम दिन है, लेकिन इसको लेकर हरियाणा सरकार सुप्रीम कोर्ट चली गई है। सरकार अब सुप्रीम कोर्ट के फैसले का इंतजार कर रही है। चलिए दोस्तों, जान लेते हैं अगली खबर। Mumbai hit and run case, आरोपी चौदह दिन की न्यायिक हिरासत में, महिला को कार से कुचलकर मारा था, पिता ने भागने को कहा था। जी हां दोस्तों, मुंबई की court hit and run case के आरोपी और शिवसेना नेता राजेश शाह के बेटे मिहिर शाह को चौदह दिन की न्यायिक हिरासत में भेज दिया गया है। इससे पहले मिहिर को सात दिन तक पुलिस कस्टडी में रखा गया था। दोस्तों, मिहिर को पुलिस ने घटना के तीसरे दिन करीब साठ घंटे बाद नौ जुलाई को गिरफ्तार किया था। मिहिर सात जुलाई को बीएमडब्ल्यू से कावेरी नखवा नाम की महिला को कुचलने के बाद से फरार था। चलिए दोस्तों, जान लेते हैं अगली खबर। इस राज्य की सरकार ने कर दिया किसानों का कर्जा माफ, अठारह जुलाई तक हो जाएगा सारा पेमेंट। जी हां दोस्तों, तेलंगाना के मुख्यमंत्री रेवंत रेड्डी ने एक लाख रुपए तक के कृषि लोन को माफ करने की घोषणा की है। तेलंगाना सीएमओ की ओर से बताया गया है कि बैंकों को निर्देश दिया गया है कि किसानों ने जो कर्ज लिए हैं उनका भुगतान उन्हें अठारह जुलाई दो हज़ार चौबीस तक कर दिया जाएगा। सरकार ने जोर देते हुए कहा कि कर्ज माफी के लिए सरकार की ओर से जारी की गई राशि दूसरे अकाउंट्स में जमा करने पर बैंकर्स पर सख्त कार्रवाई होगी। चलिए दोस्तों, जान लेते हैं अगली खबर। शराब घोटाले की आरोपी तिहाड़ जेल में बंद के कविता की तबीयत बिगड़ी, डीडीयू अस्पताल ले जाया गया। जी हां दोस्तों, दिल्ली की तिहाड़ जेल में बंद बीआरएस नेता के कविता की तबीयत बिगड़ गई है, उन्हें डीडीयू अस्पताल ले जाया गया है। के कविता दिल्ली शराब घोटाले से जुड़े मामले को लेकर जेल में बंद है।
के कविता कई बार अपनी जमानत को लेकर अदालत से गुहार लगा चुकी है, लेकिन अब तक उन्हें अदालत से कोई राहत नहीं मिली है। दोस्तों, आपकी जानकारी के लिए बता दें कि कविता से लेकर ईडी का दावा है कि आम आदमी पार्टी के नेताओं के लिए विजय नायर और दूसरे लोगों को साउथ ग्रुप ने 100 करोड़ रुपए की रिश्वत दी थी। कविता इस साउथ ग्रुप का हिस्सा थी। इस ग्रुप में दक्षिण के राजनेता, नौकरशाह और कारोबारी हैं। ईडी के मुताबिक के कविता ने 19-20 मार्च 2021 को आरोपी विजय नायर से मुलाकात की थी। कविता को ईडी ने इसी साल 15 मार्च को हैदराबाद से गिरफ़्तार किया था। चलिए दोस्तों, जान लेते हैं अगली खबर। जिद से नहीं, अब लोगों के मन से चल रही है योगी सरकार। दो यू टर्न में छुपा है इनका राज। जी हाँ दोस्तों, लोकसभा चुनाव 2024 के बाद उत्तर प्रदेश का सियासी मिजाज कुछ बदला बदला नज़र आ रहा है। साल 2017 से यूपी की सत्ता संभालने वाले योगी आदित्यनाथ ने प्रदेश में शुरुआत से ही कड़े फैसले लिए, चाहे वो माफिया राज हो या फिर छोटी छोटी चीजों पर अराजकता फैलाने वाले तत्वों का मसला हो। सीएम योगी आदित्यनाथ ने हर किसी पर न सिर्फ़ कानूनी कार्रवाई की, बल्कि बुलडोजर एक्शन के दम पर ऐसे लोगों के हौसले तक चकनाचूर कर दिए। दोस्तों, योगी के बुलडोजर राज को बीजेपी के अन्य राज्यों में भी अपनाया गया, लेकिन अब ऐसा लगता है कि योगी सरकार इस फार्मूले से यू टर्न लेती नज़र आ रही है। हाल ही के दो फैसलों में इसकी झलक भी दिखी है। दरअसल दोस्तों, राजधानी लखनऊ में कुकरेल नदी के सौंदर्यीकरण को लेकर चल रहे काम के बीच इसके रास्ते में आने वाले कथित अवैध निर्माण को बुलडोजर के माध्यम से हटाए जाने की कार्रवाई चल रही थी। इसे लेकर प्रशासन ने पहले अकबर नगर फ़ेज़ वन, फ़ेज़ टू में बुलडोजर चलाया। अब एलडीए खुर्रम नगर, इंद्रप्रस्थ नगर, रहीम नगर, पंत नगर व अन्य क्षेत्रों में भी मकानों का सर्वे कर उन पर लाल निशान लगाए गए हैं। लाल निशान वाले घरों में रहने वाली महिलाओं ने अब अपने घरों के बाहर रजिस्ट्री व अन्य कागजों की फ़ोटो चिपका दी है। लोग बुलडोजर एक्शन का भारी विरोध कर रहे थे। इसी बीच कड़े फैसले लेने वाले सीएम योगी आदित्यनाथ ने फ़िलहाल यहाँ बुलडोजर एक्शन पर रोक लगा दी है। वैसे दोस्तों, कमेंट करके बताइए, क्या आप बुलडोजर एक्शन को सपोर्ट करते हैं या फिर आप बुलडोजर कार्रवाई के खिलाफ हैं? कमेंट बॉक्स में अपनी राय ज़रूर दीजिए। चलिए दोस्तों, जान लेते हैं अगली खबर। नीट पेपर लीक केस में दो लोग हुए गिरफ़्तार। पटना से पकड़े गए पंकज पर पेपर चुराने का आरोप। सीबीआई ने मामले में बारह अरेस्ट किए। जी हाँ दोस्तों, नीट पेपर लीक मामले में सीबीआई ने मंगलवार को दो और लोगों को गिरफ़्तार किया है। पकड़े गए लोगों में पंकज और राजू है। पंकज को पटना और राजकुमार सिंह उर्फ़ राजू को झारखंड के हजारीबाग से पकड़ा गया है। पंकज पर नीट का पेपर चोरी करने का आरोप लगा है। वहीं राजू ने इसे आगे बढ़ाया था। दोस्तों, आपकी जानकारी के लिए बता दें, सीबीआई टीम दो दिन से हजारीबाग आना जाना कर रही थी। सीबीआई की टीम ने पंद्रह जुलाई को हजारीबाग के रामनगर स्थित राज गेस्ट हाउस में छापा मारा। इससे पहले राज गेस्ट हाउस के मालिक राजकुमार सिंह उर्फ़ राजू के कदमा स्थित घर में रेड की गई थी। उनके घर से कई संदिग्ध दस्तावेज़ टीम के हाथ लगे हैं। चलिए दोस्तों, जान लेते हैं अगली खबर। बाईजू के खिलाफ दिवालिया कार्रवाई हुई शुरू। बीसीसीआई की याचिका एनसीएलटी ने स्वीकार की। कंपनी ने नहीं चुकाए थे एक सौ अट्ठावन करोड़ रुपए। जी दोस्तों, national company law tribunal NCLT की बेंगलुरु बेंच ने एडटेक कंपनी बाईजूस के खिलाफ दिवालिया कार्यवाही शुरू करने के लिए बीसीसीआई की याचिका स्वीकार कर ली है। यह मामला भारतीय क्रिकेट टीम की जर्सी के लिए बाइजू और बीसीसीआई के बीच स्पॉन्सरशिप कॉन्ट्रैक्ट से जुड़ा हुआ है। एक करोड़ रुपए की बकाया राशि वसूलने के लिए बीसीसीआई ने यह याचिका बायजूस की मूल company Think and Learn Private Limited के खिलाफ पिछले साल दायर की थी। इस मामले की अगली सुनवाई 15 नवंबर को होनी है। दरअसल दोस्तों, बायजू मामला सुलझाने के लिए बीसीसीआई से चर्चा कर रहा है। चलिए दोस्तों, जान लेते हैं अगली खबर। ट्रंप कान पर पट्टी बांधकर पार्टी कन्वेंशन में पहुंचे, समर्थकों ने अगला राष्ट्रपति कहा। दावा, जिस इमारत से गोली चली उनके दूसरे माले पर थे स्नाइपर स्नाइपर्स। जी हां दोस्तों, अमेरिकी की रिपब्लिकन पार्टी ने सोमवार देर रात डोनाल्ड ट्रंप को आधिकारिक तौर पर राष्ट्रपति उम्मीदवार घोषित कर दिया। दोस्तों, पार्टी कन्वेंशन में ट्रंप को डेलीगेट्स के दो वोट मिले। उम्मीदवार चुने जाने के लिए उन्हें 1215 वोट की जरूरत थी। 13 जुलाई को पेंसिल्वेनिया में हुए हमले के बाद यह पहला मौका था जब ट्रंप सार्वजनिक मंच पर नजर आए। उनके कान पर पट्टी बंधी थी। गोली लगने के 48 घंटे बाद पार्टी ने उन्हें राष्ट्रपति पद का उम्मीदवार घोषित कर दिया है। सम्मेलन में ट्रंप के पहुंचते ही समर्थकों ने यूएसए यूएसए के नारे लगाए। साथ ही हवा में मुट्ठी लहराते हुए लोग फाइट फाइट कहते भी नजर आए। दरअसल दोस्तों, शनिवार को गोली लगने के बाद ट्रंप ने हवा में मुट्ठी लहराकर फाइट फाइट कहा था। चलिए दोस्तों, जान लेते हैं अगली खबर। मौलाना तौकीर राजा के सामूहिक धर्म परिवर्तन कार्यक्रम पर पुलिस हुई सख्त, बरेली के एसएसपी ने दे दी चेतावनी। जी हां दोस्तों, यूपी के बरेली में मौलाना तौकीर राजा खान ने धर्म परिवर्तन और सामूहिक विवाह कार्यक्रम का आयोजन करने के ऐलान के बाद पुलिस प्रशासन अलर्ट हो गया। पुलिस ने साफ कह दिया है कि बिना अनुमति के इस प्रकार के किसी कार्यक्रम का आयोजन नहीं करने दिया जाएगा। अगर कोई जोर जबरदस्ती करेगा तो उसके साथ सख्ती से निपटा जाएगा। किसी को भी शांति व्यवस्था से खिलवाड़ नहीं करने दिया जाएगा। दरअसल दोस्तों, इत्तेहाद ए मिल्लत काउंसिल के प्रमुख मौलाना तौकीर राजा ने 21 जुलाई को बरेली के खलील हायर सेकेंडरी स्कूल में सुबह 11 बजे पांच जोड़ों का धर्म परिवर्तन कराकर उन्हें इस्लाम धर्म कबूल करवाने और सामूहिक निगाह कार्यक्रम का आयोजन करने का ऐलान किया था। रजा के मुताबिक इसके लिए उन्होंने जिला प्रशासन को पत्र लिखकर अनुमति भी मांगी है। चलिए दोस्तों, जान लेते हैं अगली बड़ी खबर, लेकिन उससे पहले मेरी आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है। अगर दोस्तों आपको अभी तक हमारी न्यूज़ पसंद आई है तो इसे एक छोटा सा लाइक जरूर दे दीजिए, और अगर आपको पसंद नहीं आई है तो बेशक आप डिसलाइक भी कर सकते हैं, लेकिन लेकिन दोस्तों लाइक और डिसलाइक जरूर कीजिए, क्योंकि दोस्तों यही हमारी मेहनत का फल होता है और इसी से हमें पता चलता है कि आपको हमारी वीडियोस पसंद आ रही है या नहीं। तो चलिए दोस्तों, जान लेते हैं आज की अगली बड़ी खबर। सेंसेक्स ने अस्सी हजार आठ सौ अंठानवे और निफ्टी ने चौबीस हजार छह सौ इकसठ का हाई बनाया। सेंसेक्स इक्यावन अंक चढ़कर अस्सी हजार सात सौ सोलह पर बंद। एमएफसीजी और आईटी शेयर्स में भी रही तेजी। जी हां दोस्तों, शेयर बाजार ने मंगलवार को ऑल टाइम हाई बनाया। कारोबार के दौरान सेंसेक्स ने अस्सी हजार आठ सौ अंठानवे और निफ्टी ने चौबीस हजार छह सौ इकसठ का हाई बनाया। इसके बाद बाजार थोड़ा नीचे आया और सेंसेक्स इक्यावन अंकों की तेजी के साथ अस्सी हजार सात सौ सोलह पर बंद हुआ। वहीं दोस्तों निफ्टी में भी छब्बीस अंकों की तेजी रही और ये चौबीस हजार छह सौ तेरह के स्तर पर बंद हुआ। सेंसेक्स के तीस शेयरों में से सोलह में तेजी और चौदह में गिरावट रही। दोस्तों बात करें आज निफ्टी फिफ्टी के टॉप गेनर और टॉप लूजर स्टॉक्स की, तो दोस्तों निफ्टी फिफ्टी के टॉप गेनर्स में आज कोल इंडिया, बीपीसीएल और एचयूएल रहे, जबकि निफ्टी फिफ्टी के टॉप लूजर्स में श्रीराम फाइनेंस, कोटक बैंक और डॉक्टर रेड्डीज रहे। चलिए दोस्तों जान लेते हैं अगली खबर। आज सोने की कीमत में तेजी, चांदी में आई गिरावट, 10 ग्राम गोल्ड तिहत्तर हजार एक सौ इकतीस रुपए पर पहुंचा। जी हां दोस्तों, सोने की कीमतों में आज मामूली तेजी देखने को मिली। Indian bullion and jeweller association की वेबसाइट के मुताबिक 10 ग्राम 24 कैरेट सोना एक सौ निन्यानवे रुपए चढ़कर तिहत्तर हजार एक सौ इकतीस रुपए पर पहुंच गया। कल इसके दाम बहत्तर हजार नौ सौ बत्तीस रुपए प्रति 10 ग्राम थे। वहीं दूसरी ओर दोस्तों बात करें चांदी की, तो चांदी की कीमतों में मामूली गिरावट देखी गई। एक किलो चांदी तैंतीस रुपए फिसल कर इक्यानवे हजार आठ सौ दो रुपए प्रति किलो में बिक रही है। इससे पहले चांदी इक्यानवे हजार आठ सौ पैंतीस रुपए प्रति किलो पर बिक रही थी। इस साल चांदी 29 मई को अपने ऑल टाइम हाई चौरानवे हजार दो सौ अस्सी रुपए प्रति किलोग्राम पर पहुंच गई थी। चलिए दोस्तों जान लेते हैं इसके बाद अगली खबर। यूपी के 20 जिलों में बाढ़, 30 गांव डूबे। वाराणसी में गंगा का जल स्तर हर घंटे 5 से 10 सेंटीमीटर बढ़ रहा। गुजरात महाराष्ट्र में रेड अलर्ट जारी। जी हां दोस्तों, उत्तर प्रदेश के 20 जिलों में बाढ़ के हालात हैं। नेपाल बॉर्डर की नदियों के साथ ही गंगा भी उफान पर है। वाराणसी में गंगा का जल स्तर हर घंटे 5-10 सेंटीमीटर बढ़ रहा है। गोरखपुर में राप्ती नदी खतरे के निशान के पार बह रही है। सड़कों पर नावें चल रही है। 30 गांव डूब गए हैं। गृह मंत्री अमित शाह ने सोमवार को सीएम योगी से बाढ़ के हालात को लेकर चर्चा भी की। उधर दोस्तों बिहार में भी कई इलाकों में बाढ़ के हालात बने हुए हैं। मुजफ्फरपुर में हालात सबसे ज्यादा खराब है। मौसम विज्ञान विभाग ने गुजरात, महाराष्ट्र, कर्नाटक और गोवा के लिए आज रेड अलर्ट जारी किया है भारी बारिश का। वहीं मध्य प्रदेश, तमिलनाडु, छत्तीसगढ़, आंध्र प्रदेश और तेलंगाना में ऑरेंज अलर्ट जारी किया गया है। वैसे दोस्तों कमेंट करके बताइए आप कौन से राज्य में निवास करते हैं। चलिए दोस्तों जान लेते हैं अगली खबर। तिमाही नतीजों के बाद स्पाइस जेट तीन प्रतिशत चढ़ा, अट्ठावन रुपए के करीब बंद हुआ। जियो फाइनेंस का शेयर रिजल्ट के बाद दो प्रतिशत गिरा। जी हां दोस्तों, वित्त वर्ष दो हजार तेईस चौबीस की तीसरी और चौथी तिमाही के नतीजे आने के बाद स्पाइस जेट के शेयर में तीन पॉइंट चौबीस प्रतिशत की तेजी रही। कर्ज में डूबी एयरलाइन ने सोमवार पंद्रह जुलाई को लंबे समय के बाद अपने वित्तीय नतीजे जारी किए थे। वहीं जियो फाइनेंशियल के वित्त वर्ष दो हजार चौबीस पच्चीस की पहली तिमाही के नतीजों के बाद उसके शेयर में तीन प्रतिशत की गिरावट रही। बीते एक साल में स्पाइस जेट के शेयर की वैल्यू लगभग दुगनी हो गई है। दोस्तों जुलाई दो हज़ार तेईस में शेयर करीब तीस रुपए पर था, जो अब बढ़कर अट्ठावन रुपए के करीब पहुंच गया है। वहीं इस साल स्पाइस जेट का शेयर तीन प्रतिशत गिरा। साल की शुरुआत में शेयर का भाव इकसठ रुपए के करीब था। उधर जियो फाइनेंस का शेयर लिस्ट होने के बाद से साठ प्रतिशत के करीब चढ़ चुका है। चलिए दोस्तों जान लेते हैं अगली खबर। बिहार में वीआईपी सुप्रीमो मुकेश सहनी के पिता की हत्या, पटना के पटना से एफएसएल की टीम हुई रवाना। रिश्तेदार का दावा, हत्याकांड में गांव के लोगों का है हाथ। जी हां दोस्तों, बिहार में विकासशील इंसाफ पार्टी यानी कि वीआईपी के सुप्रीमो मुकेश सहनी के पिता जीतन सहनी की हत्या कर दी गई। मंगलवार सुबह सत्तर साल के सहनी का शत विशत शव उनके घर से मिला। घटना दरभंगा के श्याम घनश्यामपुर थाना के जीरत गांव की है। घटना की जानकारी मिलने के बाद मुकेश सहनी मुंबई से पटना पहुंच गए। यहां से वो दरभंगा के लिए निकल गए हैं। पटना एयरपोर्ट पर पत्रकारों से बातचीत में मुकेश सहनी ने कहा कि पिता के हत्यारों की गिरफ्तारी जल्द से जल्द हो। सीएम से बात हुई है, उचित कार्रवाई का आश्वासन मिला है।
चलिए दोस्तों, जान लेते हैं अगली खबर। ट्रेनी आईएएस अफसर पूजा ने अलग अलग नामों से यूपीएससी दी थी। केट के आवेदनों में इसका जिक्र। 2020 में उम्र 30 तो 2023 में इकतीस साल बताई। जी हाँ दोस्तों, ट्रेनी आईएएस ऑफिसर पूजा खेड़कर की यूपीएससी में गड़बड़ी के मामले में लगातार नए खुलासे हो रहे हैं। अब सामने आया कि पूजा ने यूपीएससी के अटेम्प्ट बढ़ाने के लिए अपने नाम और उम्र में बदलाव किया था। Central administration tribunal CAT CAT में पूजा की तरफ से लगाए गए दो हज़ार बीस और दो हज़ार तेईस के दो आवेदनों में पूजा के अलग अलग नाम है। पूजा ने दो हज़ार बीस के आवेदन में अपना नाम खेड़कर पूजा दिलीप राव और उम्र 30 साल बताई। वहीं 2023 में केट के आवेदन में उन्होंने अपना नाम पूजा मनोरमा दिलीप खेड़कर और उम्र इकतीस साल बताई। सवाल दोस्तों उठाया जा रहा है कि तीन साल के अंतराल में उनकी उम्र एक साल ही कैसे बढ़ सकती है। इसके अलावा ओबीसी कैटेगरी के सब के सर्टिफिकेट का भी उन्होंने गलत तरीके से इस्तेमाल किया, यह भी उनके ऊपर आरोप है। चलिए दोस्तों, जान लेते हैं अगली बड़ी खबर। उत्तराखंड के ग्लेशियर में बाबा ने बनाया अवैध मंदिर, पवित्र कुंड को बना डाला स्विमिंग पूल का, देवी ने सपने में दिया था आदेश। जी हां दोस्तों, उत्तराखंड के बागेश्वर में सुंदर डूँगा ग्लेशियर पर 5000 मीटर की ऊंचाई पर एक बाबा ने सरकारी जमीन पर गैरकानूनी तरीके से मंदिर बना लिया। वहां बने मंदिर पवित्र जलकुंड को स्विमिंग पूल की तरह इस्तेमाल किया जा रहा है। मामला सामने आने के बाद सरकार ने जांच के आदेश दिए हैं। स्वयंभू बाबा योगी चैतन्य प्रकाश पर यह आरोप है कि उन, उनका कहना है कि उन्हें खुद देवी मां ने सपने में आकर यह मंदिर बनाने का आदेश दिया था। स्थानीय ग्रामीण महेंद्र सिंह धामी ने बताया कि बाबा ने यही दावा करके गांव वालों से मंदिर बनवाने में मदद मांगी है। चलिए दोस्तों, जान लेते हैं अगली खबर। तीसरी बार बड़े पर्दे पर साथ दिखेंगे शाहरुख खान और अभिषेक बच्चन। फिल्म किंग में हुई कास्टिंग, थ्रिलर फिल्म में निभाएंगे विलन का रोल। 2026 में रिलीज होगी फिल्म। जी हां दोस्तों, शाहरुख खान इन दिनों अपनी अपकमिंग फिल्म किंग की तैयारियों में जुटे हुए हैं। हाल ही में शाहरुख खान अनंत राधिका की शादी का हिस्सा बनने लंदन में चल रही शूटिंग छोड़कर भारत आए थे। अब रिपोर्ट से कि इस फिल्म में अभिषेक बच्चन की भी कास्टिंग हो चुकी है। अभिषेक फिल्म में विलन की भूमिका निभाएंगे। हाल ही में आई पंपिंग मून की रिपोर्ट के अनुसार अभिषेक बच्चन ने इस फिल्म को साइन किया कर लिया है। वो फिल्म किंग में नेगेटिव रोल प्ले करने वाले, हालांकि उनका असल किरदार कैसा होगा इस पर कोई जानकारी सामने नहीं आई है। चलिए दोस्तों, जान लेते हैं अगली खबर। चैंपियंस ट्रॉफी में खेलने की वार्नर की पेशकश हुई खारिज, ऑस्ट्रेलिया बोर्ड ने कहा उन्हें पूरी तरह रिटायर्ड मान लिया गया है। जी हां दोस्तों, पाकिस्तान में 2025 में होने वाली वनडे चैंपियंस ट्रॉफी के लिए ऑस्ट्रेलियाई टीम में डेविड वार्नर के नाम पर विचार नहीं किया जाएगा। वार्नर ने सोशल मीडिया पोस्ट पर कहा था कि वह अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट से संन्यास लेने के बावजूद अगर क्रिकेट ऑस्ट्रेलिया चाहे तो वह पाकिस्तान में वनडे चैंपियंस ट्रॉफी में खेल सकते हैं। ऑस्ट्रेलिया के नेशनल सेलेक्टर जॉर्ज बेली ने कहा कि हमारा समझना यह है कि डेविड रिटायर हो चुके हैं और जिस तरह से उनका तीनों फॉर्मेट में करियर रहा है उसकी सराहना की जानी चाहिए। हमारी रणनीति यह है कि वह पाकिस्तान में नहीं होंगे। चलिए दोस्तों, जान लेते हैं अगली खबर। अजमेर दरगाह के बाहर सिर तन से जुदा के नारे, दो साल बाद आया कोर्ट का फैसला, खादिम सहित सभी छह लोग हो गए बरी। जी हां दोस्तों, अजमेर दरगाह के बाहर भीड़ में सिर तन से जुदा के नारे लगाने के मामले में आज फैसला आया है। खादिम सहित सभी छह लोगों को एडीजे चार कोर्ट ने बरी कर दिया। पूरे प्रकरण को लेकर दो साल से कोर्ट में ट्रायल चल रहा था। इस दौरान बाईस गवाह और बत्तीस दस्तावेज पेश किए गए थे।
चलिए दोस्तों, जान लेते हैं अगली खबर। अमित शाह बोले, हरियाणा में ओबीसी आरक्षण छीनकर मुसलमानों को देगी कांग्रेस। हुड्डा को चैलेंज किया, पाई पाई का हिसाब लाया हूं, आंकड़ों के साथ मैदान में आओ। जी हां दोस्तों, केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह मंगलवार को हरियाणा के महेंद्रगढ़ में पिछड़ा वर्ग सम्मेलन पहुंचे। यहां उन्होंने कहा कि कांग्रेस ने कर्नाटक में पिछड़ा वर्ग ओबीसी का आरक्षण छीनकर मुसलमानों को देना चाहा है। कांग्रेस की सरकार बन गई तो वह हरियाणा में भी यही करेंगे। शुरुआत में शाह ने हरियाणा के जवान किसान और खिलाड़ियों की तारीफ की। शाह ने कहा कि हरियाणा से सबसे ज्यादा जवान सेना में भेजे जाते हैं, सबसे ज्यादा मेडल यहीं के धाकड़ लाते हैं। देश का अन्न भंडार भरने वाला हरियाणा का किसान है। चलिए दोस्तों, जान लेते हैं अगली खबर। मंडी में चार प्रतिशत तक घटी दालों की कीमत पर रिटेल मार्केट में उपभोक्ताओं को नहीं मिल रहा फायदा। जी हां दोस्तों, मंडियों में चना, उड़द और अरहर दाल के दामों में कमी आई है, पर रिटेल मार्केट में उपभोक्ताओं को अब तक इसका फायदा नहीं मिल सका है, जिसे लेकर सरकार चिंतित है। इसी के मद्देनजर डिपार्टमेंट ऑफ कंज्यूमर अफेयर्स ने दाल की कीमतों की समीक्षा करने के अलावा अरहर दाल और चना दाल स्टॉक लिमिट का अनुपालन करने के लिए रिटेलर्स एसोसिएशन ऑफ इंडिया के साथ महत्वपूर्ण बैठक की है। दोस्तों, उपभोक्ता मामलों की सचिव निधि खरे ने समीक्षा बैठक की अध्यक्षता करते हुए कहा कि पिछले एक महीने में प्रमुख मंडियों में चना दाल, अरहर दाल और उड़द दाल की कीमतों में चार फीसदी तक की गिरावट आई है, लेकिन खुदरा कीमतें वैसी की वैसी ही बनी हुई है। उपभोक्ता मामलों की सचिव ने होलसेल मंडी की कीमतों और रिटेल मार्केट की कीमतों के अलग अलग ट्रेंड्स की ओर इशारा करते हुए कहा कि ऐसा लग रहा है कि रिटेलर ज्यादा प्रॉफिट मार्जिन कमाने में जुटे हुए हैं। वैसे दोस्तों, कमेंट करके बताइए क्या आपको भी लगता है कि भारत में खाने पीने की चीजें लगातार महंगी होती जा रही है। तो दोस्तों, यह थी आज की तमाम बड़ी खबरें। इसके बाद दोस्तों बारी आती है आज के माइंड क्विज क्वेश्चन की। जी हाँ दोस्तों, एक आसान से सवाल का जवाब देकर आप जीत सकते हैं एक सरप्राइज गिफ्ट हमारे यूट्यूब चैनल की ओर से। तो दोस्तों, आज का सवाल आपकी स्क्रीन पर आ चुका है। ऐसा कौन सा देश है जहां के लोग भारत में बिना वीजा पासपोर्ट के एंटर कर सकते हैं? जी हाँ दोस्तों, अगर आप जानते हैं उस देश का नाम जहां के लोग भारत में बिना वीजा और पासपोर्ट के भी आ सकते हैं, तो जल्दी से उस देश का नाम कमेंट में लिख दीजिए। अगर दोस्तों आपका जवाब होता है एकदम सही और आप चुने जाते हैं लकी विजेता के रूप में, तो आपको मिल सकता है एक सरप्राइज गिफ्ट हमारे यूट्यूब चैनल की ओर से। तो दोस्तों जल्दी से अपना उत्तर कमेंट बॉक्स में लिख दीजिए, वीडियो को लाइक कर लीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन भी दबा लीजिए। धन्यवाद। वंदे मातरम। जय हिंद, जय भारत।